Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो हमारे YouTube channel success competitive quiz पर आप सभी का स्वागत है। तो हमारे success Competitive Quiz पर NTPC के previous year का सॉल्यूशन चल रहा था। तो वीडियो का पार्ट वन तो मैं बना चुका हूँ और mensuration का चल रहा है, ठीक है। तो पार्ट वन आपका बन चुका है। तो अभी तक आपने अगर वो नहीं देखा है तो जाकर आप चैनल को चैनल पर विजिट करिए और वहाँ पर जाकर आप वीडियो का पार्ट वन देख सकते हो। बिल्कुल ही शॉर्ट तरीके से बताया गया, कोई ज़्यादा लॉन्ग मेथड नहीं है, आराम से आप बना सकते हो, ठीक है। आज वीडियो का पार्ट टू है, तो इसमें ग्यारह से लेकर बीस नंबर क्वेश्चन का सॉल्यूशन किया जाएगा। उसमें से एक से लेकर दस क्वेश्चन का सीरीज होगा, यानी दस दस क्वेश्चन का सीरीज मैं वीडियो ये उपलब्ध करा रहा हूँ, ठीक है। तो NTPC का जितना भी previous year का सॉल्यूशन है, ठीक है, क्वेश्चन है, उसका सॉल्यूशन हमारे चैनल पर उपलब्ध कराया जा रहा है। NTPC क्या, अगर आप group D का भी अगर तैयारी कर रहे हो तो group D में भी इसी प्रकार के लेवल का एग्जाम जो क्वेश्चन जो है वो पूछे जाएंगे, ठीक है। तो अगर आप ग्रुप group D की तैयारी कर रहे हो तो उसके लिए भी ये बेनिफिट होगा, या अदर कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो तो उसके लिए भी यह बेनिफिट है, ठीक है। तो आगे हम लोग बढ़ते हैं और वीडियो को आगे बढ़ाते हैं बिना किसी देर करते हुए। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों को व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर कर दें। बगल में बेल आइकन का निशान होगा तो उसे भी आप प्रेस कर दें ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन समय समय पर मिल सके। तो फिलहाल हम लोग क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आपको ग्यारह नंबर क्वेश्चन दिख रहा होगा, ठीक है। तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, ठीक है। कह रहा है यदि एक कमरे की बीमाएँ दो मीटर, तीन मीटर और चार मीटर है तो इस कमरे में एक बटा दो मीटर, एक बटा तीन मीटर, एक बटा चार मीटर आकार के कितने घन रखे जा सकते हैं। आपको घनों की संख्या पूछ रहा है, तो जब भी घनों की संख्या पूछे तो बड़ा बड़ा का आयतन ऊपर और छोटा का आयतन नीचे ले लेना है, ठीक है। तो बस आपको यही इतना करना है। यानी कहने का मतलब ये हो गया कि दो, एक, एक सेकेंड, यहाँ पर क्या करेंगे, यानी दो गुना तीन गुना चार, ठीक है, आयतन निकल गया जो बड़ा वाला है, और नीचे में करेंगे एक बटा दो गुना एक बटा तीन गुना एक बटा चार, तो ऊपर में गुना करेंगे यानी चौबीस आ जाएगा, और नीचे में करेंगे तो कितना आ जाएगा एक बटा चौबीस, नीचे में कितना आ जाएगा एक बटा चौबीस आ जाएगा, यानी चौबीस गुना चौबीस, ये चौबीस ऊपर चला जाएगा तो चौबीस गुना चौबीस करेंगे तो कितना आ जाएगा पाँच सौ छिहत्तर, ठीक है। तो पाँच सौ छिहत्तर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे बारह नंबर पर आते हैं। बारह नंबर पर ध्यान दीजिएगा, इसे मैं थोड़ा सा इरेज कर देता हूँ, ठीक है, बस इसे थोड़ा सा इरेज करना है, एक सेकेंड थोड़ा सा रुकिएगा। तो बारह नंबर क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। बारह नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल छियानवे सेंटीमीटर स्क्वायर दिया हुआ है और इसका एक विकर्ण सोलह सेंटीमीटर है, तो इसकी भुजा की लंबाई बताना, यानी सम चतुर्भुज के भुजा की लंबाई क्या होगी। तो सबसे पहले आपका क्षेत्रफल दिया हुआ छियानवे दिया हुआ, क्षेत्रफल कितना है, छियानवे। तो बस हम क्या करेंगे, क्षेत्रफल की तुलना क्षेत्रफल से। तो समचतुर्भुज के क्षेत्रफल होता है एक बटा दो गुना विकर्णों का गुणनफल, एक बटा दो गुना विकर्णों का गुणनफल, ठीक है। तो यानी छियानवे हो जाएगा और यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक बटा दो, और मान लीजिए पहला विकर्ण दिया हुआ सोलह, तो यहाँ से दूसरा विकर्ण निकल जाएगा, तो दो अठी सोलह कैंसिल हो गया और यहाँ से ये बारह बार में बारह अठी छियानवे, मतलब डी टू बराबर कितना निकल गया, बारह निकल गया, ठीक है। तो डी वन निकल चुका है, डी टू निकल निकल चुका है। तो अब इसका भुजा पूछ रहा है कि आप भुजा बताइए। तो आपको पता होगा कि समचतुर्भुज के भुजा का एक फॉर्मूला होता है और वो फॉर्मूला आप याद रखिएगा, वो फॉर्मूला होता है एक बटा दो under root D one square plus D two square, ठीक है। तो ये फॉर्मूला होता है, बस इसी फॉर्मूला को आपको अप्लाई करना है। तो अंडर रूट डी वन के जगह पर कितना हो जाएगा, सोलह का स्क्वायर, ये हो जाएगा बारह का स्क्वायर। बस इसको सॉल्यूशन करते जाइए, एक बटा दो और सोलह हो जाएगा दो सौ छप्पन और ये हो जाएगा कितना, एक सौ चौवालीस। तो दो सौ छप्पन और एक सौ चौवालीस जोड़िए कितना होता है, दो सौ छप्पन और एक सौ चौवालीस, है ना। तो एक बटा दो अंडर रूट कितना हो जाएगा, दोनों को जोड़िएगा तो चार सौ के आसपास चार सौ आएगा, ठीक है। तो एक बटा दो ये बीस हो जाएगा, दस बार में कट गया, यानी राइट आंसर क्या हो जाएगा, दस इसका राइट आंसर हो जाएगा। उम्मीद है कि आपको ये समझ में आया होगा, अगर नहीं समझ में आया तो कमेंट बॉक्स में अपना प्रतिक्रिया दे सकते हो। चलिए अब नेक्स्ट हिसाब बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट नंबर पर। तो इसे थोड़ा सा मैं इरेज कर लेता हूँ, पहले पहले इसे हम लोग इरेज कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे, है ना। तो ये इरेज हो चुका है, थोड़ा सा मैं इसे बड़ा कर देता हूँ, थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। तेरह नंबर पर आगे बढ़िएगा, ठीक है, उसका आंसर आ चुका है। चलिए तेरह नंबर पर हम लोग आगे बढ़ते हैं। तेरह नंबर क्या कह रहा है, तो तेरह नंबर पर ध्यान दीजिएगा। तेरह नंबर में बोल रहा है एक त्रिज्य खंड को इक्कीस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त से काटा गया है, ठीक है। मतलब आर बराबर दिया हुआ है, त्रिज्या दिया हुआ है इक्कीस सेंटीमीटर, ठीक है। त्रिज्या कितना दिया हुआ है, इक्कीस सेंटीमीटर त्रिज्या दिया हुआ, आर बराबर इक्कीस सेंटीमीटर दे रखा है। त्रिज्य खंड का कोण यानी थीटा भी दिया हुआ है, तो वर्ग सेंटीमीटर में त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल बताइए कितना होगा त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल। तो त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है थीटा बटा तीन सौ साठ गुना पाई आर स्क्वायर. तो ये फॉर्मूला होता है, तो इसी फॉर्मूला पर सेट कर देना है। तो थीटा का मान हो जाएगा चालीस और नीचे हो जाएगा तीन सौ साठ। पाई का मान है बाईस बटा सात और आर के जगह पर इक्कीस मल्टीप्लाई बाई इक्कीस, ठीक है। तो बस इसे कैंसिल करिए, सत्या इक्कीस हो जाएगा और यहाँ से देखिए जीरो से जीरो कैंसिल, चार नमा छत्तीस कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से फिर तीन तिया नौ कैंसिल हो जाएगा और तीन सते इक्कीस भी कैंसिल हो जाएगा, यानी बाईस गुना सात करेंगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ चौवन। तो इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा, एक सौ चौवन। चलिए चौदह नंबर पर आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट अब आगे चौदह नंबर पर आते हैं। चौदह नंबर ध्यान दीजिएगा, ये समझने वाला क्वेश्चन है। तो चौदह नंबर पर क्या कह रहा है, ध्यान दीजिएगा। कह रहा त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल उनचालीस सेंटीमीटर दिया हुआ है, यानी एक त्रिभुज है उनचालीस सेंटीमीटर दिया हुआ है, ठीक है, उनचालीस सेंटीमीटर दिया हुआ है। तो थोड़ा सा हम लोग शेप निकाल लेते हैं त्रिभुज का, ठीक है, त्रिभुज के शेप को निकालते हैं कि त्रिभुज का शेप कैसा है, ठीक है। एक सेकेंड थोड़ा सा रुकिएगा बस। यह देखिए यहाँ त्रिभुज का शेप है, तो यहाँ से त्रिभुज के शेप को हम लोग ड्रा कर देते हैं, ठीक है। एक सेकेंड, एक सेकेंड, थोड़ा बस थोड़ा सा रुकिएगा, एक मिनट। इसे मैं थोड़ा सा अगले पेज पर ले चलता हूँ ताकि आपको बेहतर रूप से समझ में आ सके। लेकिन अगला पेज पर जाऊँगा तो फिर क्वेश्चन दिखेगा नहीं, ठीक है। तो इसे मैं थोड़ा सा इरेज कर लेता हूँ, ठीक है, बस एक सेकेंड रुकिएगा थोड़ा सा बस, ठीक है। ये इरेज हो चुका है, सभी को हम लोग इरेज कर देते हैं, ठीक है, बस थोड़ा सा इंतज़ार करिए, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग पहले एक त्रिभुज ले लेते हैं। तो ये देखिए आपका एक त्रिभुज हो गया, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब तो यहाँ से हम नामाकरण कर देते हैं, त्रिभुज का नामाकरण कर देते हैं। यहाँ से ये ए है, ये बी है और ये सी है, त्रिभुज हो, हो गया। आईसी का उनचालीस सेंटीमीटर दिया हुआ, कह रहा है बी सी पर डी और ई दो बिंदु हैं, ठीक है, मतलब इस प्रकार से है ना, ये डी हो गया, ठीक है, और एक और है ई, ठीक है, मिला भी दिए दोनों को। डी और ई ऐसे दो बिंदु हैं इस प्रकार के बी डी बराबर ये बी डी, ठीक है, उसके बाद डी और उसके बाद ई सी, ये तीनों क्या है, इस दो ऐसे बिंदु हैं जो बी डी बराबर डी, मतलब सब आपस में बराबर हैं। तो त्रिभुज ए डी सी का क्षेत्रफल निकालिए। ए डी सी कहने का मतलब ए, यहाँ पर ए, ए डी सी मतलब या इस त्रिभुज के बारे में बोल रहा है कि ए डी सी का निकालना है, ठीक है। ये थोड़ा सा समझने वाला चीज़ है। अगर मैं, अगर इसे शॉर्ट से मैं बनाने के लिए चाहूँ तो शॉर्ट में आपका ये तुरंत बन सकता है, ठीक है, लेकिन आपको थोड़ा सा समझाना पड़ेगा। तो समझाने के लिए देखिए सबसे पहले आपको ध्यान रखना कि यहाँ पर दिया हुआ है बी डी बराबर डी बराबर ई सी, मतलब ये सभी आपस में बराबर दिया हुआ है, जो कि क्वेश्चन में भी दिया हुआ है। इसलिए त्रिभुज का क्षेत्रफल उसके आधार पर निर्भर करेगा। त्रिभुज का जो पूरा जो क्षेत्रफल जो है किस पर निर्भर करेगा, ये आधार आपको दिख रहा है, तो उसी आधार पर ये निर्भर करेगा, ठीक है। तो ये आपको याद रखना, यानी यहाँ से हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं कि देखिए यहाँ पर से अगर डी सी, मैं यहाँ पर लिखना डी सी बराबर हाफ बी सी, ठीक है, मैं लिख सकता हूँ डी सी बराबर हाफ बी सी, तो डी सी कौन हो जाएगा, डी सी यानी यहाँ से यहाँ तक, डी सी बराबर हाफ बी सी, ठीक है। तो उसी के हाफ है, यानी बी सी यहाँ से लेकर यहाँ तक है तो उसी का हाफ हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग क्या कर देते हैं, कुछ करना नहीं है, बस यहाँ पर हाफ है और बी सी कहने का मतलब हो गया ए बी सी का क्षेत्रफल, पूरा ए बी सी का क्षेत्रफल, ठीक है। तो बस इसे कुछ करना नहीं, मैं आगे वाला पेज पर लेके चलता हूँ आपको। बस यहाँ से कुछ करना नहीं, हमें त्रिभुज ए डी सी का क्षेत्रफल पूछ रहा था कि आप क्या बताइए, त्रिभुज ए डी सी का क्षेत्रफल बताना है। तो त्रिभुज ए डी सी का क्षेत्रफल हो जाएगा हाफ ए बी सी का क्षेत्रफल, ठीक है। तो बस इसे ही कैलकुलेट कर देना, एक ब-, सॉरी एक बटा दो नहीं, यहाँ पर ही दो बटा तीन होगा, एक सेकेंड, यहाँ पर दो बटा तीन। अब दो बटा तीन क्यों होगा तो पहले आप समझ लीजिए, पहले इसको दो बटा तीन क्यों होगा, एक सेकेंड थोड़ा सा रुकिएगा, यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर जो मैंने आपको लिखा है, यहाँ पर डी सी बराबर एक बटा एक बटा दो नहीं बल्कि यहाँ पर दो बटा तीन होगा, ठीक है। मैं लिखने में मिस्टेक हो गया, दो बटा तीन ए बी सी हो जाएगा, ठीक है, दो बटा तीन ए बी सी हो जाएगा, ठीक है। तो ये पहला भाग है, ये दूसरा भाग है, ठीक है। तो ए ये दो हो गया और बाकी ये पूरा हो गया, एक दो तीन हो गया, तो यानी दो बटा तीन हो जाएगा, वही मैं तीन यहाँ पर लिखा हूँ। तो बस यहाँ से सॉल्यूशन कर दीजिए, दो बटा तीन हो जाएगा। ए बी सी का है कितना, उनचालीस है, तो तेरह तिया उनचालीस कर जाएगा, यानी तेरह दूनी छब्बीस इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि आपको दिख भी रहा होगा, ठीक है। तो ये, ये मैंने दो कहाँ से लिखा, तो ये पहला भाग, ये दूसरा भाग यहाँ आपको दिख रहा होगा, पहला दूसरा, और ये फिर तीनों भाग हो गया, एक भाग दो भाग ये तीन भाग, तो वही दो बटा तीन हो जाएगा और उनचालीस सौ आपको दिया ये था, ठीक है। तो चलिए अब नेक्स्ट नंबर पंद्रह नंबर पर बढ़ते हैं। चलिए अब नेक्स्ट नंबर पंद्रह नंबर पर आते हैं। करा एक आयत की लंबाई एक वृत्त की त्रिज्या का तीन बटा पाँच है। अभी इसे छोड़िए, हम सेकेंड लाइन पर आगे बढ़ते हैं, यहाँ से ध्यान दीजिएगा। करा वृत्त की त्रिज्या एक वर्ग के भुजा के बराबर है, मतलब वृत्त का जो त्रिज्या जो है वो वर्ग के भुजा के बराबर है, मतलब जो वर्ग का भुजा आएगा वही वर्ग का, सॉरी वो वृत्त की त्रिज्या होगा, जिसका क्षेत्रफल उनचास सौ मीटर है, उनचास सौ मीटर स्क्वायर है। तो उनचास सौ मीटर क्या दिया हुआ है, यहाँ पर एरिया दिया हुआ वर्ग का कितना है, उनचास सौ, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम भुजा निकालें तो भुजा का फॉर्मूला आपको पता होगा, अंडर रूट क्षेत्रफल होता है। तो बस यहाँ से हम अंडर रूट क्षेत्रफल कर देंगे, ये कितना आ जाएगा, तो ये आ जाएगा सत्तर, है ना। तो यानी कहने का मतलब हो गया कि ए यानी भुजा सत्तर निकल गया, यानी त्रिज्या भी सत्तर है, ठीक है, त्रिज्या भी कितना है, सत्तर है। अब आगे बोल रहा है आयत का क्षेत्रफल बताइए यदि इसकी चौड़ाई दिया हुआ बीस मीटर, तो चौड़ाई तो दिया हुआ है, अब हमें लंबाई निकालना है, ठीक है। तो लंबाई के बारे में देखिए यहाँ पर कुछ कह रहा होगा, शुरू वाला लाइन पर ध्यान दीजिएगा। एक आयत की लंबाई वृत्त की त्रिज्या का तीन बटा पाँच है, तो हम भी कर देते तीन बटा पाँच, यानी कहने का मतलब हो गया सत्तर का तीन बटा पाँच, तो चौदह पच्चीस सत्तर हो गया और यहाँ से चौदह तिया बयालीस हो गया, यानी यहाँ से मेरा निकल गया चौड़ाई यानी बी कितना निकल गया, तो यहाँ से आपका सॉरी लंबाई निकल गया बयालीस। तो बस दोनों को आपको गुना कर देना और कुछ करना उरना नहीं। तो यहाँ पर एरिया बराबर क्या हो जाएगा, एरिया बराबर हो जाएगा बयालीस गुना बीस, तो यानी कितना हो जाएगा आठ सौ चालीस, तो आठ सौ चालीस का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, ऐसे मैं थोड़ा सा इरेज भी कर लेता हूँ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आगे कितना नंबर है, तो आगे आपका सोलह नंबर है। सोलह नंबर थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ सोलह नंबर को, ठीक है, आपको बेहतर रूप से दिख सके। तो सोलह नंबर पर आगे बढ़ते हैं। देखिए सोलह नंबर पर क्या कर रहा है, सोलह नंबर कह रहा है एक साइकिल का पहिया ग्यारह किलोमीटर चलने में सात हज़ार चक्कर लगाता है। तो आप कुछ इस तरह से मानिए, ठीक है। एक साइकिल का जो पहिया है ग्यारह किलोमीटर, कितना है, ग्यारह किलोमीटर दे रखा है, ठीक है, चलने में सात हज़ार चक्कर लगाता है। तो आप पहिया का व्यास बताइए, ठीक है, पहिया का क्या बताना है, व्यास बताना है। अच्छा, अगर आप आंसर पर गौर करोगे तो देखिए सेंटीमीटर में दिया हुआ, तो सबसे पहले ये ग्यारह किलोमीटर को हम किसमें बदल लेंगे, सेंटीमीटर में, ठीक है। तो जब हम इसे बदलेंगे तो यानी कितना से गुना हो जाएगा, पाँच, ठीक है, आपको पता होगा, ठीक है, पाँच से गुना कर देंगे, ठीक है। हमको सेंटीमीटर से सेंटीमीटर में इसे क्या करना है, सेंटीमीटर में लाना है, तो सेंटीमीटर में लाने के लिए हम इतना से गुना कर देंगे, ठीक है। तो जब आप करिएगा तो ये कितना आ जाएगा, ग्यारह पर कितना जीरो हो जाएगा, दो दो चार एक पाँच, है ना, तो टोटल पाँच जीरो हो जाएगा, यानी ये इतना सेंटीमीटर अब बन चुका है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, सही का एक साइकिल का पहिया ग्यारह किलोमीटर कहने का मतलब इतना, ठीक है, सात हज़ार चक्कर लगा था। आप सोचिए कि पूरा ये घूमेगा तो वृत्त का क्या बन जाएगा, ये परिधि। तो हमें क्या करना है कि two pi R, two pi R होता है वृत्त की परिधि, तो टू पाई आर की तुलना इस ग्यारह जो इतना मैंने लिखा है इतना सेंटीमीटर, ठीक है, तो बस उससे कर देना है। तो नेक्स्ट हम बढ़ते हैं अगला पेज पर। तो यहाँ पर सिर्फ हमें क्या करना है, बस तुलना करना है, यानी कहने का मतलब ये हो गया कि टू पाई आर बराबर कितना हो जाएगा, ग्यारह दो दो चार एक पाँच, तो दो बाईस बटा सात हो जाएगा। आर कितना हो जाएगा, तो आर तो हमें निकालना ही है, आर नहीं हो जाएगा। अच्छा, इसी में हम थोड़ा सा सात हज़ार से गुना कर देते हैं क्योंकि आपका सात हज़ार चक्कर लगा रहा था, ठीक है। इधर हो जाएगा कितना, ग्यारह, है ना, दो दो चार एक पाँच, ठीक है। तो यहाँ से बस आपको कैंसिल की प्रक्रिया में यानी काटने की प्रक्रिया करना है, ठीक है। तो बस यहाँ से काट छाट करिएगा तो आपको कुछ ना कुछ आएगा। तो सबसे पहले देखिए तीन जीरो से ये तीन जीरो कैंसिल होगा, ठीक है। बाकी और क्या क्या कैंसिल होगा जो ध्यान दीजिए आगे, ठीक है, और क्या क्या हो सकता है। तो सबसे पहले यहाँ से देखिए दो गुना बाईस बटा सात, ठीक है, ये काटने वाला काम आपका रहेगा। तो ये देखिए ग्यारह गुना इसे हम सौ लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से सबसे पहले क्या क्या कटेगा, तो यहाँ से आपका कटेगा इसका आधा, यहाँ से दो बार में काट दीजिए पचास, ठीक है, दो बार में पचास में बारह में कट गया ये, फिर ग्यारह, इसका आधा कितना हो जाएगा, पचास का आधा पच्चीस, ठीक है। और यहाँ से फिर कट जाएगा आपका ग्यारह से, फिर ग्यारह भी कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर लगता है कुछ काटने में मिस्टेक हुआ है, हाँ देखिए एक, एक हम लोग क्या थोड़ा सा देखिए यहाँ से, यहाँ हम लोगों ने साथ में ये देखिए ई सेवन से ये सेवन भी कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो यानी सिर्फ क्या बच गया, पच्चीस भी बच गया, पच्चीस यानी आर बराबर कितना आ गया, पच्चीस आ गया, ठीक है। अब जब आर बराबर पच्चीस आ गया तो हमें पूछ क्या रहा था, व्यास पूछ रहा था, ठीक है। आर बराबर पच्चीस आ गया तो बस इसका दुगना हम लोग कर देंगे व्यास, यानी पचास आ जाएगा। तो इसका राइट आंसर कितना हो जाएगा, पचास, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे ध्यान दीजिए, इरेज कर लेता हूँ और इसे थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। चलिए नेक्स्ट सत्रह नंबर पर आगे बढ़ते हैं। सत्रह नंबर ध्यान दीजिएगा। सत्रह नंबर में बोल रहा है एक समकोण त्रिभुज का आधार बारह सेंटीमीटर दिया। तो सबसे पहले हम लोग एक समकोण त्रिभुज बना लेते हैं, ठीक है। थोड़ा सा हम लोग नामकरण भी कर देते हैं, ए बी और ये सी हो जाएगा, ठीक है। कह रहा है एक समकोण त्रिभुज का आधार बारह सेंटीमीटर, मतलब ये बारह सेंटीमीटर दिया हुआ है, और अन्य दो भुजाओं के बीच में सोलह सेंट सॉरी छः सेंटीमीटर का अंतर है। अच्छा एक बात बताइए, यानी आधार यानी ये बी बराबर है, ठीक है, और ये कर्ण होता है जिसे हम लोग एच से सूचित करते हैं, और ये आपका लंब होता है जिसे हम पी से इंडिकेट करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर बोल रहा है कि दोनों का अंतर अन्य दो भुजा, अन्य दो भुजा कहने का मतलब H minus P, H minus P कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, और जबकि बी आपका दिया हुआ है, ठीक है। अच्छा यहाँ से पहले आप एच बराबर थोड़ा सा निकाल लीजिए, यानी सिक्स प्लस पी हो जाएगा, ठीक है। अब लास्ट में क्या बोल रहा है कि आप त्रिभुज का परिमाप बताइए। तो त्रिभुज का परिमाप बताने के लिए हमको पी भी मालूम होना चाहिए, बी भी मालूम होना चाहिए और ये एच भी मालूम होना चाहिए, मतलब ये तीनों मालूम होना चाहिए। तो खैर एक तो मालूम है, बाकी पी और एच कैसे निकलेगा वो ही करना है। तो आपने पाइथागोरस प्रमेय पढ़ा होगा, ठीक है। पाइथागोरस प्रमेय अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको ध्यान में होगा पाइथागोरस प्रमेय क्या कहता था। पाइथागोरस प्रमेय कुछ इस प्रकार से होता है, बी स्क्वायर प्लस पी स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, एच स्क्वायर, ठीक है। मतलब कर्ण का जो स्क्वायर जो होता है अन्य दो, दो भुजाओं के वर्गों के योगफल के बराबर होता है, ठीक है। तो यहाँ पर बी कितना था, तो ये बारह दिया हुआ था, तो बारह का स्क्वायर करेंगे तो एक सौ चौवालीस हो जाएगा। बाकी पी तो निकालना ही था, पी स्क्वायर। एच के बारे में क्या लिखेंगे, तो एच के बारे में अभी मैंने अभी थोड़ा देर पहले पहले क्या लिखा था, सिक्स प्लस पी लिखा था, है ना। तो इसका क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, एक सौ चौवालीस, है ना, प्लस पी स्क्वायर। और यहाँ से देखिए ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर पर बैठा हुआ है, तो ए प्लस बी के होल स्क्वायर का क्या होता है, ए स्क्वायर मतलब छत्तीस का स्क्वायर, ठीक है, प्लस बी स्क्वायर मतलब पी का स्क्वायर, और प्लस टू ए बी कहने का मतलब बारह पी हो जाएगा। तो यहाँ से पी से पी कैंसिल हो जाएगा क्योंकि ये इस साइड आएगा तो माइनस में हो जाएगा। और यहाँ से एक सौ चौवालीस में अगर हम छत्तीस घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ चौवालीस में छत्तीस यानी एक सौ आठ, और यानी यहाँ पर बारह पी, तो बारह से कैंसिल हो जाएगा नौ बार में, यानी पी कितना निकल गया, नौ निकल गया, ठीक है, पी नौ निकल गया। तो आगे वाला थोड़ा सा मैं पेज पर बढ़ता हूँ आगे, ठीक है, आगे ध्यान दीजिएगा क्या क्या निकल चुका है। तो बी तो खैर पहले से दिया होता, बी बराबर बारह, और एक चीज़ और निकला था, पी भी निकल चुका है ना, नौ। और एच पूछ रहा है, तो हम देखिए शुरू वाला अगर पोर्शन पर अगर आप ध्यान दोगे तो एच बराबर सिक्स प्लस पी लिखा था, तो यहीं से आप निकाल दीजिए, तो क्या हो जाएगा, एच, एच निकालना है यानी सिक्स प्लस पी के जगह पर नौ, <clears throat> तो कितना हो जाएगा, नौ छः पंद्रह, ठीक है। तो सभी निकल चुका है। हमें परिमाप पूछ रहा है, परिमाप क्या होता है, चारों ओर का घेराव, मतलब कहने का मतलब बारह प्लस नौ प्लस पंद्रह, सबको जोड़ दीजिए, सब जोड़ जाड़ करिएगा तो कितना आ जाएगा, थर्टी सिक्स। तो थर्टी सिक्स इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स आगे हम लोग यहीं तक रहने देते हैं, ठीक है। सत्रह नंबर तक मैं सॉल्यूशन करवा चुका हूँ, बाकी अठारह उन्नीस बीस आगे मैं इसलिए नहीं करवा, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम है, ठीक है, टेक्निकल टेक्निकल प्रॉब्लम हो जाने के कारण से आगे मैं नहीं कर पा रहा हूँ, ठीक है। तो आगे मैं आगे, आगे थर्ड वीडियो लाऊंगा तो वो आगे आपका इक्कीस नंबर से चलेगा। और बाकी जो ये तीन क्वेश्चन जो बच चुका है वो तीन क्वेश्चन का सोल्यूशन मैं आगे करवा दूंगा, ठीक है। फिलहाल बहुत सारा टेक्निकल प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है, ये पेज ही आगे नहीं बढ़ पा रहा है, उसका लोड ही नहीं ले रहा है, ठीक है। तो मैं वीडियो यहीं तक रहने देता हूँ। बाकी अगर आपको इतना दूर तो समझ में आया होगा, ठीक है, तो अगले वाले वीडियो तक आप इंतज़ार करिए। तो तब कल हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।